Hello guys, this is Vikram और संडे का दिन आप लोगों के लिए लाया हूँ एक ऑसम सी वीडियो। आज की वीडियो का कंटेंट रहेगा बहुत खतरनाक, बहुत ही शानदार और बहुत ऑसम। मैं ये आज इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वाकई ये कंटेंट कुछ ऐसा है। आज हम लोग देखने वाले हैं चार डुअल फिफ्टीन के टॉप, ये जो रखे हुए हैं, इनमें jbl साढ़े पाँच सौ डले हुए हैं, ये मैं पहले दिखा चुका हूँ, लेकिन आज पूरा सेटअप है। इन चार टॉप के अलावा इसमें है चार डुअल एटीन के बेस, मतलब चार बेस चार डुअल के टॉप वाला ये सेटअप बनने वाला है। डुअल एटीन के बेस में हमने यूज़ किए हैं AERONS के Speaker, जो कि है L F eighteen X four five one वाले का, अठारह सौ वाट का इसका आउटपुट आता है। और ये Speaker जो होता है साढ़े चार इंच वॉइस कॉइल में होता है। हमने टॉप में जो Speaker यूज़ किया है वो यूज़ किया है jbl का साढ़े पाँच सौ वाट, जिसका वॉइस कॉइल है चार इंच का। सभी बड़ी बड़ी वॉइस कॉइल में यूज़ करने का मतलब ये है कि अब आपको उड़ने का झंझट खत्म, आउटपुट एकदम तगड़ा, कंपटीशन लेवल के ऊपर के लेवल का सेटअप ये बन गया है। तो आज इन चार डुअल एटीन को, इन चार डुअल फिफ्टीन के टॉप्स को हम लोग चेक करेंगे। इसके लिए एम्पलीफायर्स यूज़ किए हमने, क्रॉसओवर, मिक्सर, इवन दो इस सेटअप के साथ हमने जनरेटर भी दिया हुआ है, जेनसेट भी दिया हुआ है इसके साथ। आपको जेनसेट की भी मैं इंफॉर्मेशन आगे देने वाला हूं। इस पूरे सेटअप का प्राइस, पहले वीडियो को मतलब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आप लोग इसे लेना चाहते हैं तो ऑफिस नंबर मैं नीचे दिए देता हूं, वहां से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। इस पूरे सेटअप का प्राइस जनरेटर के साथ छः साढ़े छः लाख के बीच जाता है। काफ़ी धुआंधार सेटअप, काफ़ी दमदार सेटअप। और इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारी टेस्टिंग दिखाने वाला हूं जो हिंदी और इंग्लिश गानों पे होने वाली है। आप लोग टेस्टिंग सुनिएगा। कुछ टेस्टिंग अगर हुआ तो मैं फेसबुक पे भी डाल दूंगा, उसकी वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा। हमारी शॉप Maharashtra में है और एड्रेस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। और इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं, आइए। पहले मैं आप लोगों को Speaker दिखा रहा हूं जो कि है AERONS का L F eighteen X four five one model number का। इसका वॉइस कॉइल है साढ़े चार इंच का, eighteen inch का ये Speaker है, अठारह सौ वाट इसका आउटपुट बोला जाता है और ये बहुत शानदार बजता है। ये हमने यूज़ किया है हमारे डुअल एटीन की कैबिनेट में, बेस में चार बेस बनाए हमने इस वाले Speaker के साथ। आइए अब आपको टॉप का Speaker दिखाता हूं।
टॉप का Speaker है jbl का, पंद्रह इंच में साढ़े पाँच सौ वॉट वाला। इसके साथ हमने एक सौ वॉट की एच एफ भी लगा रखी है। नेटवर्क के थ्रू एच एफ को ऑपरेट किया जा रहा है और Speaker को फुल रेंज पे चलाया जा रहा है। सिक्स हैंडल वाली एक कैबिनेट में हमने इनको फिट कर रखा है और एक कैबिनेट में दो दो एयर वेंटिलेशन ऊपर दिए हुए हैं। एच एफ का फ्लेयर एट बाई ट्वेल्व का है, मेटल फ्लेयर में। चार Speaker के लिए एक डी टी फोर थाउजेंड का amplifier दिया गया है और चार टॉप के लिए D T four thousand four, मतलब टोटल तीन amplifier इसके साथ दिए गए हैं। और सेटअप को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए और ज़्यादा रिलायबल बनाने के लिए एम्पलीफायर्स का टू इयर्स का वारंटी भी दिया गया है। साथ में क्रॉसओवर, मिक्सर और पूरा वायरिंग है जनरेटर के साथ। आज के जो डुअल फिफ्टीन में जैसे मैंने बताया आपको, हम लोग ये jbl का Speaker यूज़ करने वाले हैं जो कि फिफ्टीन इंच पाँच सौ पचास वाट का है। इसका चेसी वगैरह आप लोग अगर देखना चाहते हैं, इसका फ्रेम देखना चाहते हैं या Speaker का रिव्यू देखना चाहते हैं तो मेरी पुरानी वीडियो आप देख सकते हैं। वो वीडियो मैं आई बटन पे क्लिक करने के बाद आपको दिख जाएगी और डिस्क्रिप्शन में उसका भी मैं लिंक दे रहा हूँ। उसके अलावा Bass का जो Speaker है जो कि है AERONS की ओर से L F eighteen X four five one, इस Speaker का भी रिव्यू वीडियो मैंने बना रखा है, हालांकि इससे पहले वाला ही है, लेकिन फिर भी आई बटन पे क्लिक करने से आपको वो वीडियो दिख जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने वो दे रखी है। और इंडिविजुअल वीडियो देखने के बाद आप इस वीडियो को भी आराम से देख सकते हैं। अब इनमें क्या क्या लगा हुआ है आप लोग इन वीडियोस के थ्रू देखिए। इसके साथ हमने amplifier जो है सबको सेपरेट देने की कोशिश की है। मतलब एक amplifier दिया है जो कि चार चैनल का है, वो चार डुअल फिफ्टीन बजाएगा, ये फोर ओम्स पे काम करेगा। टू ओम्स के लिए हम लोग रिकमेंड नहीं करते इस amplifier को, इसीलिए हमने फोर ओम्स पे चलाया। दूसरा amplifier एक और दो, मतलब दो Bass बजाने के लिए, डुअल एटीन के दो Bass, चार Speaker जिसको हम बोलेंगे। तो हमने एक amplifier दिया जो कि चार Speaker बजाएगा, यानी दो Bass बजाएगा। दूसरा वैसा ही amplifier दिया जो कि दूसरे दो Bass बजाएगा। चार Bass के लिए हमने दो amplifier दिए हैं, चार टॉप के लिए हमने एक amplifier दिया फोर चैनल वाला। और इस सेटअप के साथ हमने एक क्रॉसओवर लगाया जो कि इजी वाला था। एक मिक्सर है जो कि कस्टमर की चॉइस पे हमने यू एस बी ब्लूटूथ वाला दिया है एनेक्स ऑडियो की ओर से। इसका वायरिंग पाँच पाँच मीटर का साथ में दिया है, डेढ़ डेढ़ मीटर का कनेक्शन केबल है जो amplifier से क्रॉसओवर, क्रॉसओवर से मिक्सर जाते हैं। कस्टमर को जनरली हम लोग वीडियोस प्रोवाइड करते हैं फिटिंग के, इसके वायरिंग के, इसके टेस्टिंग के। ये वीडियो आप लोगों तक लेट आती है, लेकिन कस्टमर का जब ये डिस्पैच हो रहा होता है सेटअप, उससे पहले इन्हें ये वीडियो दी जाती है। हमारा मेथड काफ़ी सिंपल है, पुरानी वीडियो से आप वो भी देख के समझ सकते हैं।
हम लोग ऑर्डर पे ही काम कर रहे हैं आजकल, क्योंकि हम लोग अपने <laughs> सेटअप्स को देने में इतना व्यस्त हो जाते हैं कि कई बार हम लोग ऑफिस नंबर नहीं उठा पाते हैं। तो आप व्हाट्सएप पे वहां से हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और आज ये सारी जानकारी मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि मैं अपने सेटअप्स को लेके या हम अपने सेटअप्स को लेके काफ़ी कॉन्फिडेंट है। आज हमने हमारी जो डुअल फिफ्टीन वाली कैबिनेट थी ये भी आप लोगों के सामने इसीलिए रखी है क्योंकि इसमें काफ़ी चेंज करा है हमने। इसमें आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा वर्क किया हुआ है। मैं हालांकि अंदर से आपको नहीं दिखा पा रहा हूँ, आ, लेकिन इसमें वर्क काफ़ी ज़्यादा किया हुआ है और इसमें आपकी ऑडियो क्वालिटी काफ़ी एनहांस होके निकलती है। और दूसरा पॉइंट है कि ये स्क्वायर कैबिनेट है तो आपको बांधने में इजी जाएगी। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बताऊं, इसमें dj बेल्ट तक हम लोग प्रोवाइड करते हैं, उसका भी कसर नहीं छोड़ते हैं। इस सेटअप के साथ हमने जनरेटर भी काफ़ी पावरफुल दिया है क्योंकि एम्पलीफायर्स और सब चीज़ें उस पर कनेक्ट होगी। इसमें पावर लाइट्स भी हैं सेटअप में और इसमें फॉग मशीन भी है आपका। तो ये सारी जब चीज़ें कनेक्ट होती हैं तो वोल्टेज कंज्यूम करती हैं। तो इसीलिए हमने क्या किया, आज ही उनको ज़्यादा हेडरूम वाला या स्पेस वाला जनरेटर दे दिया। पच्चीस किलोवाट्स पच्चीस किलोवाट्स का सिंगल फेस का इनको जनरेटर दिया हमने कस्टमर को, और तभी ये सारा सेटअप चल रहा है और इसके साथ लाइट्स भी चल रही हैं। तो चलिए अब देर नहीं करते हैं, हम लोग टेस्टिंग की ओर चलते हैं। चलिए।
करू नका थाट, अशी लावली मी पैकांची वाट. मोठ्या मोठ्यांची केली मी दैना, मोठ्या मोठ्यांची केली मी दैना दैना दैना. हा.
बदन पे सितारे लपेटे हुए।
लिखे जो खत तुझे वो तेरी याद में रंग के नजारे बन गए। तुझे वो तेरी याद में हजारों रंग के नजारे बन गए। सवेरा जब हुआ तो फूल बन गए, जो रात सितारे बन गए। कोई नगमा कहीं गूंजा कहाँ दिल में तू आई, कहीं कटकी कली कोई, मैं ये समझा तू शर्माई। कोई खुशबू कहीं बिखरी, लगा ये जुल्फ लहराई। लिखे जो खत तुझे वो तेरी याद में हजारों रंग के नजारे बन गए।
बड़ी मुश्किल है, खोया मेरा दिल है, बड़ी मुश्किल है, खोया मेरा दिल है, कोई उसे ढूंढ के लाए ना। बड़ी मुश्किल है, खोया मेरा दिल है, कोई उसे ढूंढ के लाए ना।
तो इस सेटअप को टेस्ट करा है हमने और ऑब्वियसली आप लोगों ने इसे हेडफोन में सुना होगा। इसकी टेस्टिंग काफ़ी निराली हुई है। हम लोगों ने आउटडोर में इसे टेस्ट किया और इसका Bass का भी इंडिविजुअल वीडियो बनाया और पूरे सेटअप का बनाया। इसको इस तरीके से टेस्ट करने से हम लोगों को एक बात समझ में आ जाती है कि ये ओपन टेस्टिंग के लिए रेडी है। सेटअप में कहीं कोई कमी अगर रह जाती है तो हमें ओपन टेस्टिंग में मालूम पड़ जाता है, लेकिन इसमें नहीं थी, इसीलिए इतना बड़ा वीडियो इसके लिए शूट किया गया है। और लगभग दो ढाई घंटे तक हम लोग इसे यहीं टेस्ट करते हैं और हर एक टेस्टिंग में हम लोग हिंदी, मराठी, तेलुगु, तमिल जो सॉन्ग कस्टमर बोलते हैं हमें उन पे चेक करना होता है।
तो ये अच्छी बात है। और इसके लिए एक्चुअली हम लोग प्रॉपर ट्रेनिंग के लिए बोलते हैं लोगों को कि आप अगर नए उतर रहे हैं इस फील्ड में तो आप ट्रेनिंग ले लीजिए, लेकिन इन केस कई लोग नहीं ले पाते हैं तो हम लोग उन्हें ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं जो कि वीडियोस के माध्यम से होता है। हम लोग जिन भी कस्टमर्स को ये सेटअप देते हैं हम लोग उन्हें ऑनलाइन वायरिंग का ट्रेनिंग देते हैं, इस सेटअप को चलाने का ट्रेनिंग देते हैं। तो हो जाता है एक से दो दिन में ही तो ये सब सीख लेता है हर कोई, कोई जादू तो करना नहीं है। आज की वीडियो कैसी लगी, आज की टेस्टिंग आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। और अगर आप लोग इसे लेना चाहते हैं तो ऑफिस नंबर दिया हुआ है, उस पे से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप लोग इस चैनल पे बने रहिए और मैं बना रहता हूं अगली वीडियो बनाने के काम में। चलिए मिलता हूं, thank you guys.